यार वैसे तो आपकी पॉड़ी पर ऐसे बहुत सारे साइंस होते हैं जो आपकी परसनलिटी के बारे में ना काफी कुछ बता सकते हैं पर इसे स्टडिस में साइंटिस ने पता लगाया है कि अगर आपके इन जगह पर मोल्स यनि की दिल है तो आप एक बहुती ज़ादा खास इंसान हो सकते हो साइंटिस्ट का मानना है कि एक नॉर्मल इंसान की बॉड़ी पर दस से पैंतिस मोल्स होते हैं तो चलो यार गाय साथ इस वीडियो को ना लास तक जरूर बेखना और नीचे कमेंट में भी जरूर बताना कि आपके किस जगह पर मोल्स यनि की दिल है यार नमबर एक पर आता है टेंपल ब्रो अगर आपके भी इस जगह पर तिल है तो यार एक बाद तुम्हें आपके बारे में बता सकता हूँ कि आपको ना ट्रेवलिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है लेकिन यार उसाथ ही साइंटिस्ट को पता चला है कि ऐसे लोगों को अडिवेंचर और नई चीज़े एक्स्प्लोर करने के लिए ट्रेवलिंग करना काफी ज़ादा पसंद भी है ऐसे लोगों का माइट सेट ये होता है कि उन्हें हमेशा ही खुश रहना और मस्ती से रहना पसंद होता है गाइस नबर दो पर आता है बिट्वीन दा आईब्रोस यार असल में न ये आपके फेस का केरियर सेक्टर है साइंटिस्ट का मानना है कि जिन लोगों के इस जगा पर तिल होता है वो जिन्दगी में बहुती ज़ादा काम्याब होते है और उन्हें कहीं न कहीं भी किसी भड़ी कॉम्पनी में जॉब तो जरूर मिलती है तो यार आप भी तयार हो जाओ अगर आपके भी इस जगा पर तिल है तो आप भी सिन्दगी में कुछ ना कुछ बढ़ा तो करी जाओगे और स्टडिस में ये भी पता चला है कि ऐसे लोगों को गर पर रहना भी काफी ज़ादा पसंद होता है तो अगर आप भी यार ऐसे लोगों में है ना तो आप जिन्दगी में सक्सेस जरूर हांसिल करोगे क्योंकि यार इस सर्फे में पता चला है कि ऐसे लोग ब्लॉगिंग पेंटिंग और यूट्यूब के कैरियर में बहुत हाई लेवल पर जाते है तो यार नमबर तीन पर आता है बिट्वीन दा आई एंड आई ब्रो ऐसे लोग काफी ज़्यादा फ्रेंडली नेचर के माने जाते हैं और उन्हें हर नई जगा पर गुमना भी काफी ज़्यादा पसंद होता है साथ ही इस तरह के लोगों को हर नई चीज में काफी ज़्यादा इंट्रस्ट होता है और वो हर नई काम में काफी ज़्यादा सक्सेस भी हासिल करते है यार नमबर चार पर आता है अपर लिप ब्रो अगर आपके भी यार अगर आपके भी लिप के उपर तिल है तू आप ना एक बहुती यार एक बहुती कमाल केग कम्निकेटर हो और यार आपकी कम्निकेशन स्किल के बारे में तो क्या ही कहना वो तो एक लूँ गजब है और इसीके चलते ही आपके फ्रेंट्स भी आपसे काफी ज़ादा खुश रहते होंगे और ब्रो साथ ही ये भी पता चला है कि ऐसे लोग ना अपनी डाइट और अपने खाने के उपर भी काफी ज़ादा ध्यान देते हैं तो चलो गाइस नंबर पांच पर आता है चिक बोन 2014 में नेदरलेंड्स ने एक स्टड़ी में पता चला था कि जिन लोगों के ना इस जगा तिल होता है वो जिन्दगी में बहुत ही ज़ादा अमीर बनते हैं और उनके पास ना यार मनी की यनि की पैसे की कोई भी कमी नहीं रहती जैसे अब राहम लिंकन उनके भी चिक पोन पर तिल था और यार आप तो जानते हैं कि कितनी ज़ादा मुश्किलों के बाद अंत में वो अमेरिका के प्रेजिडेंट बने थे गैस नमबर शे पर आता है चिन जिन लोगों के न चिन पर तिल होता है वो सबी के न यार फिवरेट होते हैं तो यार अगर आपके 20 जगा तिल है तो ब्रोग कंग्रैक्स क्योंकि आप तो यार सबी के फिवरेट हो ऐसे लोगों को सबी लोग काफी जादा पसंद करते हैं क्योंकि यह लोग ना यह सबी की बहुति जादा रिस्पेक्ट करते हैं हर तरह के बड़े काम में यह अपनी पूरी रिस्पॉंसिबिलटी से काम करते हैं साथ ही इतकी खास habits होती हैं कहीं भी नई जगा पर जाकर ट्रेवलिंग करना और नई चीजों को एक्स्प्लोर करना गैस नमबर साथ पर आता है इयर 2011 में स्पीन में एक स्टडी में पता चला था कि जिन लोगों के नई एर के पास दिल होता है उन्हें दूसरों से काफी अच्छा सुनाई देता है और यार ये बात एक पर नहीं बलकि चार स्टडी के बाद प्रूफ हो चुकी है और ये साइंस का एक पूरी तरह से टूफ फैक्ट है साथ ही ऐसे लोगों को काफी ज़ादा लकी भी माना जाता है और माना जाता है कि ऐसे लोगों की किस्मत हर समय उनके साथ रहती है तो चलो यार गाईस यही थी आज की वीडियो इस वीडियो के बारे में आपका क्या मानना है नीचे कमेंट में जरूर बताना और इस फीडियो को लाइक करो शेर करो अपने बाई के चैनल को न सब्सक्राइब करने के साथ ही इस गंटी को भी सुरूर दबादू